Duty by Mulk Raj Anand. Mulk Raj Anand द्वारा ड्यूटी में हमारे पास भ्रष्टाचार, नियंत्रण, शक्ति, प्रतिबद्धता, लालच, स्वार्थ, ज़िम्मेदारी और आत्म महत्व का विषय है। उनके चयनित लघु कथा संग्रह से लिया गया कहानी तीसरे व्यक्ति में एक अनाम कथाकार द्वारा सुनाई गई है। और कहानी को पढ़ने के बाद पाठक को पता चलता है कि आनंद भ्रष्टाचार के विषय की खोज कर रहे होंगे। मंगल अपने लाभ के लिए पुलिसकर्मी के रूप में अपने पद का उपयोग करने के खिलाफ नहीं है। फिर चाहे रिश्वत स्वीकार करना हो या ठीक ठाक लोग, एक पुलिसकर्मी के रूप में मंगल के पास अपनी स्थिति के लिए विवेक या कोई सम्मान नहीं है। वह अपनी भूमिका को एक ऐसा मानता है जो यह मानने के बजाय कि वह दूसरों की सेवा और शांति बनाए रख सकता है। यदि कुछ भी मंगल उन लोगों के नियंत्रण में होना चाहता है जो उसके लिए कम भाग्यशाली हैं, ताकि वह रिश्वत और जुर्माने के साथ अपनी जेब खुद काट सके। यह भी महत्वपूर्ण हो सकता है कि मंगल अपनी सीमाओं को जानता है। अब्दुल जब अपने पर्यवेक्षक को सोते हुए पकड़ता है तो कुछ ध्यान देने योग्य होता है। मंगल जानता है कि वह इस शक्ति के बावजूद दूसरों के प्रति जवाबदेह है, कि वह खुद उन लोगों पर हावी होना पसंद करता है जिनसे वह जुर्माना और रिश्वत लेता है। अब्दुल का चरित्र भी महत्वपूर्ण हो सकता है क्योंकि वह पुलिस बल के भीतर एक उन्नति की तलाश करता है और मंगल के कार्यों का न्याय करता है जो इस उन्नति में बाधा बन सकता है। उन लोगों के नियंत्रण में होने के बजाय उसके पास एक ज़िम्मेदारी है। अब्दुल को अपने पुरुष और अपने वरिष्ठों के प्रति अपने कर्तव्यों का पालन करने के लिए अपने आदमियों को मारना प्रतीत होता है। जैसा कि अब्दुल भ्रष्ट हैं, यह कहना मुश्किल है क्योंकि वह केवल संक्षेप में कहानी में वर्णित है। यद्यपि उनका मंगल का उपचार अनुचित है, हालाँकि संभवतः ऐसा कुछ हो जो उस समय स्वीकार्य हो। मंगल की कार्रवाई इस तथ्य को भी उजागर करती है कि वह पुलिस बल के लिए उपयुक्त नहीं है और न ही वह पुलिस बल के लिए प्रतिबद्ध है। वह अपनी इच्छाओं से समृद्ध होने के लिए प्रेरित होता है, जो कुछ पाठकों को सुझाव दे सकता है कि मंगल लालची या स्वार्थी है। एक पुलिसकर्मी के रूप में उसकी प्राथमिक चिंता यह है कि वह दूसरे लोगों के दुर्भाग्य से कैसे लाभ उठा सकता है। कहानी के किसी भी स्तर पर पाठक को संदेह नहीं है कि मंगल किसी और के बारे में सोच रहा है। जहाँ एक पुलिसकर्मी उचित और निष्पक्ष होने की उम्मीद करेगा, मंगल के साथ ऐसा नहीं है। यह तथ्य कि मंगल को पछतावा है कि वह सेना में शामिल नहीं हुआ, क्योंकि उसे लगता है कि उसे बेहतर कपड़े मिले होंगे। यह भी दिलचस्प है क्योंकि यह फिर से सुझाव दे सकता है कि मंगल केवल अपने बारे में सोच रहा है, न कि वह जो ज़िम्मेदारी वह सेना में शामिल होनी चाहिए थी। ज़िम्मेदारी मंगल के दिमाग पर नहीं चलती है।
जहां तक उनका सवाल है, वह एक पुलिस अधिकारी के रूप में अपनी स्थिति के कारण किसी के प्रति जिम्मेदार नहीं है। यह ऐसा है जैसे कि मंगल अपने स्वयं के महत्व पर विश्वास करता है। अपने कार्यों को नियंत्रित करने के लिए अपने अहंकार को छोड़ना। सभी संभावना में मंगल जानता है कि उसके पास जीवन के लिए एक नौकरी है और जैसे ही वह एक बार खुद पर ध्यान नहीं देता है जैसा वह कर रहा है वह आगे बढ़ सकता है। यह वह बिंदु हो सकता है जिसे आनंद बनाने का प्रयास कर रहा है। वह सुझाव दे सकता है कि जिस समय कहानी लिखी गई थी उस समय ऊपर से नीचे तक पुलिस बल भ्रष्ट था। व्यक्तिगत पुलिस अधिकारियों के साथ समाज में सक्रिय रूप से भाग लेने की तुलना में अपनी खुद की जेब स्तर के बारे में अधिक चिंतित हैं। अगर कुछ भी संभव है कि पुलिस अधिकारियों ने अपराधों को नजरअंदाज कर दिया जब उन्हें एहसास हुआ कि उनके लिए इसमें कुछ भी नहीं होगा, तो उन्हें अपराध की जांच करनी चाहिए। कहानी का अंत भी दिलचस्प है क्योंकि मंगल उस व्यक्ति पर पूरा नियंत्रण रखता है जो गधे का मालिक है। जब कार्रवाई का एक और कॉज उचित होगा, तो उसे सड़क पर पीटना। यह भी संभव हो सकता है कि अब्दुल ने उसके खिलाफ जो कार्रवाई की, उस पर मंगल खट्टा हो। और जैसे कि अपना गुस्सा उस आदमी पर निकालता है जो गधे का मालिक है। मंगल आसानी से स्थिति को दूसरे तरीके से हल कर सकता था लेकिन नहीं चुन सकता था। मंगल के लिए यह आसान है कि वह दूसरों को दोष दे कि वह कैसे स्वीकार कर रहा है कि वह खुद गलत है। कुछ ऐसा जो आगे चलकर जिम्मेदारी का विषय बनेगा। तथ्य यह है कि मंगल कहानी में बहुत कम आंदोलन करता है। यह भी महत्वपूर्ण हो सकता है क्योंकि आनंद प्रतीकात्मक रूप से यह सुझाव दे सकता है कि मंगल को लकवा मार गया है। उसके लिए कुछ भी नहीं बदलेगा। वह जिम्मेदारी से बचता रहेगा और वह भ्रष्ट होता रहेगा। खुद की और समाज की नहीं। वास्तविकता में मंगल पुलिस बल में अपना स्थान अधिकार के रूप में देखता है। दूसरों पर उसका अधिकार और जैसा कि वह मानता है कि जैसा वह महसूस करता है वैसा करने का उसे अधिकार है। यदि कुछ भी हो, हालांकि पुलिस बल का एक सदस्य खुद को कानून से ऊपर समझ सकता है। सारांश का अंत। धन्यवाद।